मीठे में खीर का स्वाद सभी को बहुत पसंद आता है। ड्राई फ्रूट्स और केसर डालकर बनाई गई खीर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी आसान है। तो आज हम बनाएंगे खीर। इसके लिए क्या करेंगे कि एक बाउल में वन फोर्थ कप चावल लेंगे और इसे अच्छे से दो से तीन बार पानी से धुल लेंगे। तो चावल आप कोई भी ले सकते हैं जो आप रेगुलर घर में यूज़ करते हैं उससे भी बना सकते हैं, या फिर आप इसमें बासमती चावल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छे से धुल लेंगे और इसका पानी छान लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब अगर आप चाहें तो इसे पंद्रह से बीस मिनट तक भिगो कर रख सकते हैं, उसके बाद खीर बना सकते हैं। आज हम तुरंत खीर बनाएंगे तो इसके लिए क्या करेंगे कि एक कुकर में एक चम्मच घी जो है अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद जो हमने चावल धुल के रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे एक मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लेंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे भूनेंगे। तो ऐसे इसे लगातार चलाते जाएंगे, नहीं तो चावल जो है नीचे से जलने लग जाएंगे। और लगभग एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि चावल जो है अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। आप चाहें तो पानी की जगह पर दूध भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम इसमें दो कप पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आप इसमें दूध ऐड कर रहे हैं तो दूध की क्वांटिटी भी हम दो कप ही रखेंगे। तो चावलों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसका ढक्कन लगाकर इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुकर में तीसरी सीटी आ गई। तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जब कुकर पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका प्रेशर जो है अपने आप निकल चुका है, तब हम कुकर का ढक्कन खोल लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चावल जो है अच्छे से पक चुके हैं। अब हम एक कलछी लेंगे, इसके पीछे वाले हिस्से से चावल को अच्छे से मैश कर लेंगे। तो इसे ज़्यादा नहीं मैश करना, बस एक से दो बार हम इसे ऐसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे, जिससे कि चावल जो है थोड़ा सा टूट जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि चावल जो है अच्छे से मैश हो गए हैं। तो अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें एक कप दूध ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे ही दूध और चावल जो है अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, तब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और गैस की फ्लेम को हाई रखने देंगे और एक कप दूध और ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर एक उबाल आने तक इसे पकने देंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे यह नीचे से जलने ना लगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि खीर में जो है अच्छे से उबाल आ रही है। तो हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। बीच बीच में इसे ऐसे चलाते रहेंगे। तो लगभग पाँच मिनट के बाद जब ये थोड़ा सा पक जाएगी तब हम इसमें एक कप के करीब चीनी ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और चीनी के मेल्ट होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे।
तो जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाएगी, हम इसमें अपने पसंद के ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम से लो रखेंगे और मीडियम से लो फ्लेम पर ही अब हम इसे पकाएंगे। ड्राई फ्रूट ऐड करने के बाद हम इसमें केसर वाला दूध ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। केसर ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक मीडियम से लो फ्लेम पर पकने देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एकदम क्रीमी रबड़ीदार खीर जो है बनकर रेडी है। आप इसे इस स्टेज पर सर्व कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। लास्ट में हम खीर को और भी ज़्यादा टेस्टी, मलाईदार और गाढ़ी बनाने के लिए इसमें आधा कप से थोड़ा सा कम मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि इसमें कोई गुलठियाँ ना रहे और दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर और पका लेंगे। मिल्क पाउडर ऐड करना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो ज़रूर ऐड कीजिए। और यहाँ पर हमारी गाढ़ी क्रीमी मलाईदार खीर जो है बनकर रेडी है और आप देख सकते हैं दिखने में एकदम रबड़ी जैसी लग रही है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे गर्म या ठंडा करके सर्व करेंगे। रेसिपी पसंद आई हो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे कि नई और मज़ेदार रेसिपीज़ के अपडेट आपको मिलते रहें। और आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि कैसे लगी।